नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Hindi Sahitya Warta में। दोस्तों, हमारा आज का विषय है हिंदी भाषा प्रयोग के विविध रूप। इसके अंतर्गत हम पढ़ेंगे भाषा, बोली, मानक भाषा, राजभाषा, राष्ट्रभाषा और संपर्क भाषा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का लेक्चर। सबसे पहले हम पढ़ेंगे भाषा। दोस्तों, जैसा कि हम जानते हैं कि भाषा प्रत्येक व्यक्ति को अपने विचारों को प्रकट करने के लिए क्या है, किसी न किसी भाषा की जरूरत पड़ती है। तो भाषा क्या है कि जब हम अपने भावों और विचारों को दूसरों के सामने लिखकर, बोलकर या फिर इशारों से या संकेत से क्या करते हैं, प्रकट करते हैं, तो उसको हम क्या कहते हैं, भाषा कहते हैं। ठीक है, तो देखिए डॉक्टर कामता प्रसाद गुरु क्या कहते हैं भाषा के के लिए कि उन्होंने भाषा को किस प्रकार से परिभाषित किया है। वो कहते हैं कि भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने विचारों को, अपने विचार दूसरों तक भली भांति प्रकट कर सकता है और दूसरों के विचार स्पष्टतया समझ सकता है। तो यहाँ पर स्पष्ट क्या हो गया है, आप इसको करेक्ट कर लीजिएगा, स्पष्टतया समझ सकता है। तो देखिए, उनके कहने का भी अभिप्राय यही है कि भाषा एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा क्या करता है व्यक्ति, अपने विचार दूसरों तक प्रकट करता है और दूसरों के विचार को समझता है। भाषा के अभाव में हम क्या बोल सकते हैं कि व्यक्ति क्या है, अपने विचार को प्रकट नहीं कर सकता, अपने मन के भावों को प्रकट नहीं कर सकता, अभिव्यक्त नहीं कर सकता। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि भाषा क्या है, वो अभिव्यक्ति का सबसे सशक्त माध्यम है। क्लियर है दोस्तों कि भाषा किसे कहते हैं। अगला है देखिए बोली। तो किसी क्षेत्र विशेष में स्थानीय रूप से प्रयुक्त होने वाली जनसाधारण की जो भाषा होती है वो क्या होती है, बोली कहलाती है। ठीक है, देखिए बोली से संबंधित कुछ एक चीजें हैं, जैसे इसका जो क्षेत्र है वो बहुत ही कम क्षेत्र में इसको बोली जाती है, एक सीमित दायरा होता है बोली का, है ना। किसी क्षेत्र विशेष में ये स्थानीय रूप से प्रयुक्त होने वाली साधारण बोलचाल की भाषा क्या कहलाती है, बोली कहलाती है। ठीक है, इसमें साहित्य का अभाव होता है। साहित्य क्या है कि बोली में कम लिखा जाता है, जबकि लोक साहित्य की अगर बात करें तो लोक साहित्य बोली में बहुत अधिक मिल जाता है। क्लियर है दोस्तों? ठीक है, ये कहता है कि जब जितनी भी भाषाएं हुई हैं उनका विकास किससे हुआ है, बोली से होता है। देखिए बोली से कैसे होता है, जैसे हमने पहले हिंदी भाषा को पढ़ा, उसके हमने अंतर्गत आने वाली उसकी जो तीन उप पांच उपभाषाएं हैं, तीन उसके अपभ्रंश हैं, उनसे विकसित हुई है हिंदी। ठीक है, तो वैसे ही ये कहता है कि भाषा का जो विकास होता है वो किससे होता है, बोली से होता है। बोली से क्या बनती है, उपभाषा बनती है, उपभाषा से फिर क्या बनती है, आगे भाषा बनती है। तो इसलिए भाषा क्या है, उसका विकास जो है बोली से होता है। अगला है देशज शब्दों की बहुलता। अब देखिए, अब बोली है। तो बोली में क्या होगा कि जो देशी शब्द होंगे हमारे देश के ही अपने क्षेत्रीय जो शब्द होंगे उनकी क्या रहती है, अधिकता रहती है किसमें, बोली में, ठीक है। जो हमारे आसपास जो हम यूज करते हैं जो शब्द, उनकी क्या रहती है, बहुलता रहती है। बोली में जब साहित्यिक रचना होने लगती है तो वह उपभाषा का रूप ले लेती है। देखिए मैंने पहले भी कहा जैसे आपको कि बोली में क्या होता है कि साहित्य का साहित्य का अभाव होता है, लेकिन कुछ लोग कहेंगे कि बोली में तो साहित्य होता है, ठीक है, लेकिन जब उसमें साहित्यिक रचना होने लग जाती है तो उसको नाम दे दिया जाता है भाषा का। देखिए आप जैसे पढ़ते हैं कि ब्रज, आप बोली नहीं बोलते हैं कि आप क्या पढ़ते हैं कि ब्रज भाषा में लिखा है, अवधी में लिखा है, तो ब्रज और अवधी भाषा का ही सबसे ज़्यादा बोलबाला रहा ना, तो हमने इनको बोली ना नाम देकर क्या नाम दिया, इसको भाषा का नाम दिया है। तो इस प्रकार हम कहते हैं कि जब एक बोली क्या हो जाती है, साहित्यिक रूप में उसमें रचनाएं अधिक होने लगती हैं, तब वो बोली न रहकर उपभाषा का रूप ले लेती है। क्लियर है दोस्तों? तो बोली में केवल लोक साहित्य लिखा जाता है, ये मैंने आपको पहले भी बता दिया है। तो क्लियर है दोस्तों कि बोली क्या है, सीमित क्षेत्र में बोली जाती है, कुछ लोगों के द्वारा बोली जाती है, ठीक है, साहित्य का अभाव होता है एंड देशी शब्द उसमें अधिक होते हैं, और जब उसमें साहित्यिक रचना होने लगेगी तो वो क्या हो जाएगी, वो उपभाषा बन जाएगी। क्लियर है दोस्तों? तो ये हो गया बोली। अगला आता है मानक भाषा। अब देखिए मानक का अर्थ क्या होता है, परिनिष्ठित या आदर्श या श्रेष्ठ। इसको अन्य नाम दिए जाते हैं जैसे परिनिष्ठित भाषा, साधु भाषा व आदर्श भाषा। कुछ लोग इसको शुद्ध भाषा भी कहते हैं, है ना। तो भाषा को जब हम भाषा का शुद्धिकरण करते हैं एक तरीके से, उसको क्या कहा जाता है, मानक भाषा कहते हैं। देखिए मानक का अर्थ होता है परिनिष्ठित या आदर्श या श्रेष्ठ। ये कहते हैं कि भाषा के जिस रूप का व्यवहार शिक्षा, प्रशासनिक कार्यों, सामाजिक, सांस्कृतिक रूप से उसमें उपस्थित विविध विषमताओं को दूर करके उसमें समानता लाकर एक रूप में किया जाता है, वही भाषा का मानक रूप होता है। देखिए बोली क्या थी, बोली एक क्षेत्र विशेष तक सीमित थी, ठीक है, लेकिन अब मानक भाषा आ गई, उसमें जो देशज शब्द ना होकर उसमें क्या होंगे, परिनिष्ठित शब्द होंगे, शुद्ध शब्द होंगे, ठीक है, और उसमें क्षेत्रीयता का अभाव रहेगा, मतलब वो क्षेत्र विशेष तक नहीं बोली जाएगी, उसमें उसका दायरा बढ़ जाएगा, है ना। निश्चित पैमाने के अनुसार वो गठित होगी। कैसे निश्चित पैमाना, उसको मतलब भाषा को मापने का जो पैमाना है वो क्या है, व्याकरण है, तो वो व्याकरण सम्मत होगी। कौन सी भाषा, मानक भाषा। उसका एक निश्चित तरीके से उसको तैयार किया जाएगा कि जैसे मान लीजिए अगर हम कोई जैसे चाबी का उदाहरण लेते हैं कि चाबी के लिए कुछ लोग कुंजी कहेंगे, कुछ लोग खोलनी कहते हैं, कुछ लोग अन्य नाम उसको देते हैं। तो ज़रूरी नहीं है कि जिस तरीके से हम यहाँ पर उसको कुंजी कह रहे हैं तो दूसरी जगह उसको कुंजी कहें। तो इसको क्या करने के लिए, इसको निश्चित एक शब्द प्रदान करने के लिए उसको क्या शब्द दिया गया, चाबी शब्द दिया गया, है ना। तो ये है कि उसको एक निश्चित पैमाने के अंतर्गत बिठाना है, और जो ये चाबी हमने किसके अंतर्गत दिया, व्याकरण, व्याकरणिक तौर पर इसको चाबी का रूप दिया। तो इस प्रकार हम क्या कहेंगे कि जो मानक भाषा है उसका एक निश्चित पैमाना होता है, जो व्याकरण होता है उसको ही उसका पैमाना समझा जाता है कि उसके अनुसार क्या है, मानक भाषा को सही सांचे में बिठाया जाए। क्लियर है दोस्तों? अगला आता है जैसे ये औपचारिक भाषा है। देखिए औपचारिक कैसे, जैसे स्कूल कॉलेजेस आप प्रशासन के क्षेत्र में देखेंगे तो वहां पर क्या होगा, वहां पर तो आप क्षेत्रीय बोली में बात नहीं करेंगे ना, वहां पर हमें क्या करना पड़ता है, हमें एक ऐसी भाषा का इस्तेमाल करना पड़ता है जो सब जगह सब क्षेत्र के लोग इजीली उसको समझ पाएँ। तो उसको क्या बोलते हैं कि वो एक औपचारिक तौर पर उस भाषा को हमें बोलना पड़ता है। तो औपचारिक होती है कौन सी भाषा, मानक भाषा। चलिए अब हम देख लेते हैं कि इसके लक्षण क्या क्या हैं, कैसे हमें पता चलेगा कि ये मानक भाषा है। तो देखिए सबसे पहले तो होती है ये व्याकरण सम्मत। तो व्याकरण सम्मत मैंने आपको पहले बता दिया कि उसके लिए एक निश्चित व्याकरण बना होता है। जैसे हिंदी भाषा का जैसे व्याकरण है कि कितनी उसमें आ, कितने उसमें वर्ण हैं, कैसे उसमें वर्ण व्यवस्था है, कैसे उसका शब्द है, उसके रूप रचना कैसी है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये किसके अंतर्गत आती हैं, व्याकरण के अंतर्गत आती हैं कि कहाँ पर हमने किस तरीके से किस भाषा का प्रयोग करना है। तो सबसे पहली बात तो मानक भाषा में यही होती है कि वो व्याकरण सम्मत होती है। दूसरा आता है सर्वमान्य। सर्वमान्य वो कैसे है, मान लीजिए जब हम एक क्षेत्र अलग अलग विभिन्न विभिन्न क्षेत्रों से आएंगे, अगर हम अपनी अपनी बोली में बात करने लग जाएंगे तो बहुत सारे ऐसे शब्द होंगे जिन्हें समझने में हमें क्या होगी, दिक्कत होगी। लेकिन जब हम एक ऐसी भाषा का प्रयोग करेंगे जो सब लोग ईजिली समझ पाएँ, तब वो भाषा क्या होगी, वो मानक भाषा कहलाएगी। और इसी के आधार पर हम क्या कहते हैं कि वो सर्वमान्य होती है। जैसे आप एक स्कूल में जाते हैं, अलग अलग क्षेत्र से जाते हैं, अपने अपने गांव की बोलियां बोलते हैं, लेकिन स्कूल में जाकर हम क्या बोलते हैं, एक ही भाषा या हिंदी या अंग्रेजी में बात करते हैं। तो यही भाषा क्या है, यही इसी का मतलब होता है कि सर्वमान्य, सब लोग उसको मानते हैं कि ना नहीं, हाँ हम इसमें क्या करेंगे, हम इसी भाषा में बात करेंगे, तो उसको कहते हैं सर्वमान्यता। अगला है एकरूपता। तो जब सर्वमान्य सब लोग उसको मान रहे हैं तो वो एकरूपता स्वाभाविक है कि उसमें होगी होगी कि वो एक जैसी होगी हर जगह। जैसे मैंने चाबी का उदाहरण दिया तो एक जगह एक ही शब्द उसको हर जगह बोला जाएगा, चाबी ही, है ना। तो ये एकरूपता हो गया। दूसरा है भ्रांतिहीन। फिर जब एकरूपता हो जाएगी तो उसमें कोई भ्रांति नहीं रह जाएगी कि किस शब्द के लिए क्या बोला जाता है। तो ये भी मानक भाषा का एक लक्षण है। दूसरा है विकासशील। विकासशील से देखिए हम क्या समझते हैं कि जैसे कोई भाषा है, जैसे जैसे मान लीजिए उसमें कुछ एक ऐसे शब्द हैं, जैसे आज के समय में हम देखते हैं, क्या देखते हैं कि जैसे बहुत सारे शब्द हैं हिंदी में जो आ गए हैं या अब ऐसा है कि उनको ग्रहण करना ही हो गया है ना, ग्रहण करना ही पड़ेगा उनको। क्यों? क्योंकि वो चलन में ज़्यादा हैं, इसलिए इसको उनकी एडिटिंग एक तरीके से हिंदी भाषा में की जा रही है। तो इसी को कहते हैं कि ये विकासशील है, निरंतर इसका विकास होता जा रहा है। इसमें आत, जैसे हम बोलेंगे उसको आत्मसात करने की जो है क्षमता, नए नए शब्दों को इसमें जोड़ना, यही है भाषा का विकास। ठीक है, दूसरी भाषाओं के शब्दों को आत्मसात करना, इसको कहेंगे हम विकासशील। तो जो मानक भाषा होती है वो क्या है, वो विकासशील होती है, ये भी इसका एक अन्य लक्षण है। तो कई बार एग्जाम में इस तरीके से पूछा जा सकता है कि मानक भाषा के क्या क्या लक्षण हैं। तो व्याकरण सम्मत, सर्वमान्य, एकरूपता, भ्रांतिहीन और विकासशीलता, ये ये इसके क्या हैं, लक्षण हैं। क्लियर है दोस्तों? अब हम पढ़ेंगे कि मानक भाषा की क्या क्या विशेषताएं होती हैं। देखिए सबसे पहले तो इसमें होती है ऐतिहासिकता। ये जो चार इसमें तत्व माने जाते हैं बहुत ज़रूरी किसी भी मानक भाषा की विशेषताओं के लिए। कौन कौन से तत्व में देखिए हम देखते हैं सबसे पहले उसमें ऐतिहासिकता। तो ऐतिहासिकता का क्या मतलब, देखिए जैसे हमने पहले ही अपनी क्लास से क्या पढ़ रहे हैं कि हिंदी की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि की जो मानक भाषा होती है उसकी सबसे बड़ी विशेषता यही मानी जाती है कि वो कैसी होनी चाहिए, उसमें ऐतिहासिकता होनी चाहिए। अगर हम हिंदी भाषा के इतिहास की बात करें तो हिंदी भाषा का इतिहास बेहद विस्तृत इतिहास है। आप संस्कृत से लेकर के पाली, प्राकृत, अपभ्रंश से लेकर के न जाने कितनी रचनाएं हिंदी साहित्य में हुई हैं और यही इसका इतिहास है। इसके आधार पर यह भाषा जो है निरंतर क्या है, आगे की ओर बढ़ रही है। इसलिए हम कह सकते हैं कि हिंदी भाषा का जो विकास है वो बेहद गौरवमयी इतिहास रहा है और ये इसकी सबसे बड़ी विशेषता है। क्लियर है दोस्तों? अगला आता है मानकीकरण। तो मानकीकरण का मतलब है शुद्धिकरण, कि ये शुद्ध है, प्योर है, है ना। इसमें इसका अपना एक क्या है, व्याकरण है, उसके अनुसार इसको क्या है, इसमें सर्वव्यापकता है। क्लियर है? तो मानकीकरण का मतलब है शुद्ध भाषा है ये, है ना। इसमें क्षेत्रीयता का क्या है, क्षेत्रीय बोलियों का इसमें अभाव रहता है जब हम इसको करते हैं या अपने साहित्यिक रचनाओं में लाते हैं। क्लियर है? अगला है देखिए जीवंतता। जीवंतता मतलब ये जीवित है, एक तरीके से मरी हुई भाषा नहीं है। मरी हुई जीवंत का मतलब क्या है कि हर एक क्षेत्र में, न सिर्फ आम बोलचाल में बल्कि शिक्षा के क्षेत्र में भी हिंदी भाषा का प्रयोग कैसा है, विस्तार से होता है। ठीक है, इसके संबंध में डॉक्टर जयंत नार्लिकर हैं एक, उन्होंने अपने वक्तव्य में जो उन्होंने कहा था ब्रह्मांड के स्वरूप, उस पर उन्होंने अपना व्याख्यान जो किसमें दिया था वो हिंदी भाषा में ही दिया था। तो इससे हमें ये पता चलता है कि ये कितनी जीवंत भाषा है हिंदी भाषा। क्लियर है दोस्तों? अगला है देखिए स्वायत्तता। तो स्वायत्तता का मतलब है कि स्वतंत्र है, किसी अन्य भाषा पर यह निर्भर नहीं है, इसका अपना व्याकरण है। ठीक है, तो इसको क्या कहते हैं, ये स्वायत्त है। कहां पर कौन सा शब्द जोड़ना है, किसके लिए क्या करना है, इन सब के लिए इसमें क्या है, प्रावधान है। हिंदी भाषा में या मानक भाषा में भी ये चीज़ होनी चाहिए और जो जो चीज़ें उसके लिए होनी चाहिए हिंदी भाषा में भी वो सब चीज़ें हैं। तो इसके आधार पर हम कह सकते हैं कि जो मानक भाषा की कितनी विशेषताएं हैं, ये चार विशेषताएं हैं। तो फिलहाल दोस्तों आज के लिए इतना ही। अगली वीडियो में हम देखेंगे राजभाषा और राष्ट्रभाषा और साथ ही साथ संपर्क भाषा। तो फिर मिलते हैं नई ऊर्जा और नई स्फूर्ति के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।